नमस्कार, Priya's veg kitchen and vlogs में आप लोगों का स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो लास्ट तक देखें, पसंद आता है तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो ये आज मैंने बनाया सेम और आलू की सब्ज़ी। सेम ये जो है ना, सेम ऐसा दिखता है, चौड़ा चौड़ा रहता है। इसको क्या है, या तो आप चाकू से काट लें, इसको मैंने धो लिया था पहले भी और काटने के बाद भी धोएंगे। इसको छोटे छोटे टुकड़े में काट लेना है। कभी कभी इसमें थ्रेड भी निकलता है, धागा भी, वो भी दिखा देते हैं आपको। या तो आप चाकू से काटिए या हाथ से सीधे इसको तोड़ते जाइए। और इसमें जो धागा जैसा निकलता है ना, वो आपको देखिए, ये लंबा लंबा जो होता है ना, वो धागा, वो यदि रह जाएगा सब्जी में तो जिसको रेशा कहते हैं, तो आप लोग क्या कहते हैं बताइएगा। तो ये रेशा निकलता तो साइड वाले रेशा को निकाल देना है। ये बीन्स के फैमिली में ही आता है। तो देखिए एक और आप लोग को निकाल के देख रहे हैं, दिखा दे रहे हैं। ऐसे ऊपर से छीलिए पूरा का पूरा रेशा निकल जाता है। अब इसको फिर काट लेना है और इसको बीच में ना देख लेना है कि कहीं कीड़े तो नहीं है। कभी-कभी क्या होता है सेम में, अक्सर कभी-कभी क्या अक्सर क्या रहता है ना, ऊपर से देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा लेकिन अंदर उसमें कीड़े या पिल्लू वगैरह होते हैं। तो इसलिए आप सभी सेम को अच्छे से देख लें, काटने के बाद ही पता चलेगा। तो काट करके ऊपर से ही पता चल जाता है कि अंदर ख़राब है कि क्या है। तो वैसे चेक कर लें। ऐसे मैं आपको एक और तरीका बताऊंगी इसको चेक करने का कि जब सारा सेम देखिए कट गया है, धुल गया है, तो इसको जब कटा है ना तो ऐसे ऐसे फैला के देख लीजिए। और जो बिल्कुल चिपका हुआ रहता है उसको हल्का सा बीच से निकाल के देख लीजिए कि कहीं कीड़े तो है नहीं। क्योंकि एक दो बार मेरे साथ ऐसा हुआ है कि मैंने ऊपर से इतना अच्छा, तो फिर अंदर से जब उसको धोया तो देखे पूरे कीड़े तो अंदर में रहता है। इसलिए मैं तब से तो इसको एक एक पीस कर मैं देख लेती हूँ। तो वैसे ही कर लीजिए। आलू दो ले लिए थे मीडियम साइज़ का, उसको भी छोटे टुकड़े में काट लिए। अब कढ़ाई चढ़ा दिए हैं। बिल्कुल सिंपल सब्जी है जो आप डेली के खाना में, दोपहर का खाना हो, रात का लंच हो, टिफिन बॉक्स हो, आप किसी भी चीज़ के लिए लंच बॉक्स में देते हैं ना, तो उसके लिए भी ये सब्जी बहुत अच्छी रहेगी। तो सरसों तेल जब कड़क गया तो चौथाई चम्मच जीरा और चौथाई चम्मच ही सरसों के दाने। इसका तड़का लगाएंगे दो लौंग और एक हरी इलायची का, एक तेज पत्ता, एक सूखी लाल मिर्च, बस। अब इसमें जब अच्छे से कड़क जाएगा तो हींग चौथाई चम्मच। ऐसे भी जब हींग तो टेस्ट को भी बढ़ाता है, फ्लेवर देता है, टेस्ट देता है, लेकिन अब आलू दे देंगे। लेकिन बिना प्याज लहसुन के सब्जी में आप हींग थोड़ा सा देंगे ना तो प्याज लहसुन का वो जो कितने लोग को लगता है कि अरे बिना प्याज लहसुन की सब्जी अच्छी नहीं होगी, तो आप हींग चुटकी भर दे दिया कीजिए।
तो उससे सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा बढ़ जाता है और ये अदरक है जिसको घस देंगे। तो आलू पाँच मिनट भून लेंगे मीडियम आंच पे, उसके बाद अदरक को घस करके दे दिए। अदरक देने के बाद ही सीम को भी डाल देंगे, क्योंकि अदरक ज़्यादा पकने पे क्या हो जाता है, वो थोड़ा सा ड्राई हो जाता है। तो इसलिए बस पाँच से दस सेकंड चलाने के बाद इसमें सीम डाल दिए और ये अब साथ में भुनाता रहेगा। तो सारा सीम को दे देंगे। मैंने हाफ़ के जी सीम लिया था और दो मीडियम साइज़ का आलू। आपके घर में जो भी मसाला है उसी से बनी हुई ये सब्ज़ी है, सिंपल, ज़्यादा मेहनत भी नहीं और झटपट बन भी जाता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है। और अभी ठंड के मौसम में ये धनिया तो इसको कूट के देंगे तो धनिया को हल्का सा कूट करके डाल दिए। इससे क्या होता है ना, धनिया का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। ये भुना हुआ जीरा पाउडर है चौथाई चम्मच और चौथाई चम्मच ही काली मिर्च पाउडर, उससे थोड़ा सा कम काली मिर्च पाउडर, हल्दी। अब इसमें लाल मिर्च पाउडर ला बाद में देंगे, क्योंकि शुरुआत में देने में सब्ज़ी का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो इस अच्छे से इसको भून लेंगे। अब नमक स्वादानुसार थोड़ा कम देंगे, क्योंकि इसमें हम काला माला, काला वाला नमक भी यूज़ करेंगे। तो अच्छे से भून के इसको ढक करके अच्छे से आलू सेम दोनों को गलने तक पका लेंगे कि अच्छे से भुना जाए। जब ये भुना गया तब इसमें टमाटर, एक टमाटर है, इसको काट, बिल्कुल महीन काट के लिए हैं। आप लोग चाहें तो इसको पे, ये पीस करके भी ले सकते हैं ग्राइंडर में। एक हरी मिर्च कटा हुआ और टमाटर डाल के बीच में जगह बना लिए और उसमें टमाटर डाल दिए। टमाटर पे ही थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे, जिससे टमाटर गल भी जाएगा और सब्ज़ी का टेस्ट को भी डबल कर देगा। देख लेते हैं टमाटर गल चुका है। ये आप रोटी, पराठा, चावल, दाल किसी भी चीज़ के साथ खाइए, ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है। या किसी को लंच बॉक्स भी देना है, टिफ़िन देना है तो उसमें भी आप ये सब्ज़ी दे सकती हैं। ये लाल मिर्च पाउडर तीखा वाला है, तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो बस सिंपल सी सब्ज़ी बन के तैयार है, ज़्यादा टेंशन नहीं, ज़्यादा मेहनत नहीं। तो एक बार मेरे तरीके से बनाइए सब्ज़ी और कैसा लगता है, बनता है वो भी बताइए। तो देखिए सब्ज़ी बन के तैयार है। अब इसमें धनिया पत्ती डालेंगे। मैंने इसको ड्राई ही रखा है। मैंने ये टिफ़िन बॉक्स के लिए बनाया है, लंच के लिए। तो देखिए कितने अच्छे से भुना गया कि पूरे कढ़ाई में ऑयल भी आपको दिख रहा होगा। कम ही ऑयल, एक चम्मच ऑयल लिए थे। आलू भी अच्छे से पक गया, एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए पक गया है अच्छे से। सीम भी।
तो ये सूखा आलू shem ki sabji एक बार ज़रूर बनाइए। और मेरे इंस्टा आईडी को भी फॉलो कीजिए, Priya's veg kitchen and blogs. धनिया पत्ती आप अपने इच्छा अनुसार महीन चॉप करके डालिए। तो देखिए, अब सबको अच्छे से मिला देंगे और आप लोग को सिंपली एक सिंपल सी सब्जी बनकर झटपट तैयार है, जिसमें ज़्यादा कोई मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ेगा आपको। अब इसको सर्व करके आप लोगों को दिखाते हैं। तो देखिए, मैंने एक कटोरी में निकाला है थोड़ा सा, ऊपर से थोड़ा सा गार्निश के लिए धनिया पत्ती और सब्जी बनके तैयार है। तो कैसी लगी मेरी रेसिपी बताइएगा। देखने में अच्छी लग रही है ना? जितनी अच्छी देखने में उतना ही टेस्टी ये खाने में भी होता है। तो एक बार ज़रूर मेरे तरीके से आलू और shem ki sabji बनाइए। इसमें मेन सेम ही है, मैंने दो आलू इसमें मिलाया है थोड़ा ज़्यादा होने के लिए। Thank you.